Dear student, we have to discuss about the development. हम डेवलपमेंट के ऊपर जब बात कर रहे हैं और हम फोकस कर रहे हैं ह्यूमन डेवलपमेंट के अंदर, तो ह्यूमन डेवलपमेंट के अंदर जो है ना, अब हम जिस बात को डिस्कस करना चाह रहे हैं वो हमारे पास है इक्विटी, जस्टिस एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी। अब हम इन तीन बातों को जो है ना डिस्कस करना चाह रहे हैं। इक्विटी, sustainable development के अंदर जो है ना हम इसके ऊपर पहले भी बात कर चुके हुए हैं, लेकिन इसको अब हमने ह्यूमन डेवलपमेंट के पैराडाइम में हमने देखना है। हमने ह्यूमन डेवलपमेंट की अम्ब्रेला के अंदर हमने इक्विटी, जस्टिस और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को देखना है। अब देखें, जनरेशन के दरमियान जो है ये तीनों चीज़ों के अंदर जो है ना हमारे पास एक गैप, जनरेशन गैप आ गया। और वो जनरेशन गैप क्या है, पहले पहले हम देखें, पहले थोड़ा सा बात को समझ लें। जनरेशन गैप क्या है। जनरेशन गैप ये है कि सोचने का अंदाज, करने का अंदाज एक जनरेशन का दूसरे जनरेशन के दरमियान जो सोचने के अंदाज में फ़र्क है, जो एक्शन में फ़र्क है, उसको हम कहते हैं जनरेशन गैप। अब इक्विटी को जनरेशन वन क्या देखती है और जनरेशन टू क्या देखती है, जस्टिस को जनरेशन वन क्या देखती है, जनरेशन टू क्या देखती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी को जनरेशन वन क्या देखती है, जनरेशन टू की क्या देखती है। बुनियादी तौर पर ये एक एवोल्यूशन है towards such goals without self conscious or intentional action. Internal intentional action नहीं है। देखें, आज भी जब अगर हम उसे इन तीनों चीज़ों को, इसी गैप को सोशल पैरामीटर के अंदर जाके देखें, जनरेशन वन जो है, जिसको मैं कह रहा हूँ सीनियर जनरेशन, वो कह लेंगे जो है ना मोर देन फिफ्टी सिक्सटी लोग जो है हमारे पास जनरेशन वन है, और जनरेशन टू को हम एज्यूम कर लेते हैं कि हमारी नौजवान नस्ल जो है पंद्रह सोलह साल से लेकर बीस पच्चीस साल तक के जाए। आज भी जो हमारी जनरेशन वन है वो सोशल पैरामीटर के सामने रहते हुए वो चाहती है कि वो इंटरेक्शन जो है वो फिजिकल इंटरेक्शन चाहते हैं। आज भी उनके यहाँ जब जस्टिस की बात होगी तो वहाँ पे वो रिलेशन को, चीज़ों को, दोस्तियों को, रिश्तेदारियों को अलहदा करते हुए वो जस्टिस की बात करेंगे।
आज भी जब रिस्पॉन्सिबिलिटी की बात होगी तो वो एक घर का जो सरबराह है वहाँ समझा जाता है कि जी इस घर के कफालत के लिए, यानी कि इनके खाने पीने के लिए तमाम जिम्मेदारी जो है ना वो घर के सरबराह पर है। उसकी मैं आपको एक एग्जांपल देना चाहूँगा। जनरेशन वन के अंदर एक शख्स, एक मैरिड पर्सन, घर का सरबराह, वो कभी ये नहीं सोचता कि मैं इस घर के अखराजात पूरे नहीं कर सकता तो लिहाजा मेरी बीवी को भी जॉब करनी चाहिए। अब जनरेशन टू की तरफ आ जाए, वो इसको अपनी जिम्मेदारी समझता है, रिस्पॉन्सिबिलिटी समझता है और वो उस रिस्पॉन्सिबिलिटी के लिए वो तमाम इक़दाम करता है। अभी जैसे हम पहले भी बात कर चुके हूँ मैं कि उससे अगर एक से ज़्यादा टाइम भी काम करना पड़े, दो टाइम भी उसको काम करना पड़े, मॉर्निंग टू इवनिंग करना पड़े, लेट नाइट करना पड़े, तो वो करने के बाद अपनी ज़िम्मेदारियों को वो ऐसे तरीके से निभाता है। दूसरी तरफ आ जाए, अब नई जनरेशन ये कहती है, नई जनरेशन का ये ख्याल है कि जी ये घर जो चलाना है ये मेरे अकेले की ज़िम्मेदारी नहीं है, ये हम दो मियाँ बीवी हम दोनों की ज़िम्मेदारी है। तो वो इस बात के ऊपर मोटिवेटेड है, वो कहता है कि जी मेरी बीवी पढ़ी लिखी होनी चाहिए और उसे जॉब भी करनी चाहिए। अब देखिए ये फ़र्क है दोनों जगह। एक जगह पे वो रिस्पॉन्सिबिलिटी, मैं अगर थोड़ा सा इसको ओवरऑल बात करना चाहूँ तो जनरेशन वन जो है वो तमाम रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने ऊपर लेना चाह रही है और वो कहता है कि ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और मुझे ये घर के तमाम अखराजात को, खाना पीना, फूड, रैश, सब कुछ जो है ना ये मेरी ज़िम्मेदारी है, ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और वो उसको पूरा करने के लिए तमाम काम वो कर रहा है। जनरेशन टू की तरफ आ जाए, वो कह रहा है कि ये शेयर्ड रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो इससे आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि यहाँ पे हमारे पास क्या फ़र्क है। इसी तरीके से हम जो है ना, concept of the development can not be objectively defined but it is value laden in the ways that are specific to culture, context and the history time. अब इसका भी ताल्लुक जो है, जो हम रिस्पॉन्सिबिलिटी के का बात करें और जनरेशन की बात करें और जनरेशन गैप की बात करें, इसका भी ताल्लुक जो है ये कॉन्टेक्स्ट जो है वो कल्चर के अंदर और हिस्ट्री के अंदर चला जाता है। अब देखें, हमने लास्ट बात की थी आपके साथ, कल्चर में जैसे जैसे तब्दीलियां आ रही हैं उनकी तब्दीलियों की वजह से हमारे ह्यूमन डेवलपमेंट में तब्दीली आ रही है, ह्यूमन डेवलपमेंट की तब्दीली की वजह से जो हमारे एक्शंस हैं उनमें भी तब्दीली आ रही है। और वो तब्दीली क्या है कि अभी जो हमने बात की रिस्पॉन्सिबिलिटी की, इस तरह जस्टिस की, इनइक्वालिटी की, उसके अंदर हमारा सोच यानी गुड और बैड का जो अंदाज़ है या जो हमारा सोच है वो हमारी चेंज होती चली जा रही है। और उस चेंज से हमारा जो जनरेशन गैप है वो भी ज़्यादा होता है। पहले भी जनरेशन गैप तो खैर सदियों से रहा है, लेकिन अब ये गैप जो है वो ज़्यादा हो गया है।